नमस्ते, कक्षा-11 में हिंदी साहित्य विषय का अध्ययन करने वाले सभी बच्चों का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Hindi Wale Madsab पर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा-11 के विषय हिंदी साहित्य की पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक के गद्य खंड के पाठ दोपहर का भोजन, जिसके लेखक हैं अमरकांत, के प्रश्न उत्तरों पर बात करने वाले हैं। साथ में लेखक परिचय भी देखेंगे। तो आप देखें यहाँ से, आप इसे गृह कार्य के रूप में अपनी कॉपी में कर सकते हैं, अपने अध्यापक महोदय को चेक भी करवा सकते हैं। आपको अन्यत्र भटकने की आवश्यकता नहीं है। समस्त पाठों के प्रश्न उत्तर आपको समय समय पर यहाँ उपलब्ध करवा दिए जाएंगे। देखें, अमरकांत का जन्म उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में हुआ। इनका जन्म 1925 ईस्वी में तथा निधन 2014 ईस्वी में हुआ। आपका मूल नाम श्री राम वर्मा था। तो अमरकांत का मूल नाम क्या था? श्री राम वर्मा। आप दैनिक सैनिक, दैनिक अमृत पत्रिका, दैनिक भारत आदि पत्रिकाओं से जुड़े रहे। रचनाएं आपकी हैं कहानी में जिंदगी और जोंक, देश के लोग, मौत का नगर, मित्र मिलन तथा कुहासा। उपन्यास लिखे आपने सूखा पत्ता, ग्राम सेविका, काले उजले दिन, सुखजीवी, बीच की दीवार, इन्हीं हथियारों से इत्यादि। पुरस्कार इन्हीं हथियार हथियारों से उपन्यास पर वर्ष 2007 ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ और श्रीलाल शुक्ल व अमरकांत को दोनों को वर्ष 2004 में संयुक्त रूप से सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। प्रश्नोत्तर यहाँ से देखेंगे कि सिद्धेश्वरी ने अपने बड़े बेटे रामचंद्र से मझले बेटे मोहन के विषय में या के बारे में झूठ क्यों कहा? तो सिद्धेश्वरी ने अपने बड़े बेटे रामचंद्र से मझले बेटे मोहन के बारे में झूठ बोला क्योंकि वह अपने दोनों बेटों के बीच प्रेम व स्नेह का संबंध स्थापित करना चाहती थी। दोनों भाइयों के बीच किसी प्रकार का झगड़ा न हो, इसीलिए सिद्धेश्वरी ने मोहन के बारे में झूठ बोला था। दूसरा है, कहानी के सबसे जीवंत पात्र के चरित्र की दृढ़ता का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले तो बात आती है कि कहानी का सबसे जीवंत पात्र कौन है, तो आप जानते हैं कि वह सिद्धेश्वरी है और उसके चरित्र की दृढ़ता का हमें वर्णन करना है, मतलब चारित्रिक विशेषताएं कह सकते हैं आप। तो अमरकांत द्वारा रचित कहानी दोपहर का भोजन में सबसे जीवंत पात्र सिद्धेश्वरी है। वह भयंकर गरीबी की स्थिति में भी अपने परिवार के मध्य सामंजस्य स्थापित करने की कोशिश करती है। भोजन की मात्रा कम होने पर भी वह जाहिर नहीं करती, मतलब पता नहीं चलने देती, और सबको आग्रह के साथ खाना खिलाती है। स्वयं आधी रोटी खाकर वह पानी पीकर संतोष कर लेती है, लेकिन पति व बेटों के सामने शिकायत नहीं करती। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वह अपने चरित्र के हिसाब से बहुत दृढ़ थी।
और तीसरा प्रश्न है, कहानी के उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए जिनसे गरीबी की व्यवस्था झांक रही हो। तो दोपहर का भोजन में ऐसे प्रसंग भी आए हैं जिनमें गरीबी की व्यवस्था स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। जैसे पहला है, गरीबी के कारण खाना कम पड़ रहा है, सॉरी खाना यहाँ कम शब्द नहीं लिख पाए तो यहाँ खाना कम पड़ रहा है, लेकिन हर सदस्य यह दिखाना चाहता है कि उसका पेट भर गया है और सिद्धेश्वरी यह जताना चाहती है कि अभी और खाना बचा हुआ है। दूसरा प्रश्न है, दूसरा पॉइंट है, छोटा बेटा प्रमोद गरीबी व भूख के कारण कुपोषण का शिकार हो जाता है, मतलब उसका पेट बढ़ा हुआ है, टांगें पतली पतली हैं, चेहरे चेहरा पीला गया है। और तीसरा पॉइंट है, सिद्धेश्वरी भूखी थी पर खुद के लिए बची एक रोटी में से आधी रोटी अपने छोटे बेटे के लिए रख देती है और खुद भूखी रह जाती है। यह प्रसंग उनकी गरीबी को इंगित करता है। चौथा प्रश्न है कि सिद्धेश्वरी का एक दूसरे सदस्य के विषय में झूठ बोलना परिवार को जोड़ने का अनथक, मतलब बिना थके एक प्रयास था। इस संबंध में अपने विचार देखिए। तो उत्तर में लिखेंगे हम कि सिद्धेश्वरी अपने परिवार को टूटने से बचाने के लिए एक दूसरे सदस्य के विषय में झूठ बोलती है। उसका परिवार बेकारी मतलब बेरोजगारी की हालत में गरीबी का जीवन जी रहा था। घर के सभी सदस्य एक दूसरे से बात करने से बचते हैं। इससे सिद्धेश्वरी को लगता है कि वे आपस में झगड़ा न करने लग जाएं, इसीलिए वह एक दूसरे के विषय में या एक दूसरे के बारे में झूठ बोलकर उनके बीच आई दूरियों को कम करना चाहती है। पांचवा प्रश्न है, दोपहर का भोजन शीर्षक किन दृष्टियों से पूर्णतः सार्थक है? तो यहाँ उत्तर में लिखेंगे कि रसोई संभालना बड़ी जिम्मेदारी का काम है, क्योंकि इसी के माध्यम से हर स्त्री अपने परिवार के लोगों के पेट तक पहुँचती है। वह बड़े प्रेम और विश्वास के साथ सभी के लिए खाना बनाकर परोसती है। हर सदस्य की पसंद नापसंद को ध्यान में रखते हुए खाना बनाती है। लेकिन जब रसोई में साधनों का अभाव हो तब उसके लिए भोजन बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। सिद्धेश्वरी भी इस समस्या का सामना करती है। एक वक्त के भोजन को लेकर यह कहानी लिखी गई है। वह चाहते हुए भी अपने परिवार को भरपेट खाना खिलाने में असमर्थ हो जाती है। इससे उसकी वेदना बढ़ जाती है। किसी भी रचना के शीर्षक को पढ़ने पर पाठक के मन में कुछ सवाल उठते हैं कि क्या हुआ, कि कब हुआ, कहाँ हुआ, किसके साथ हुआ आदि सवाल उसके मन में आते हैं। तो दोपहर का भोजन जब हम पाठ का शीर्षक या टाइटल पढ़ते हैं तो हमारे मन में आता है दोपहर का भोजन किसके साथ, किसने किया, कब बनाया, क्यों बनाया, कि क्या हुआ, है ना। तो और पाठक के मन में कुछ सवाल उठते हैं और उन्हीं सवालों के जवाब पाने के लिए वह रचना को पढ़ जाता है। इस कहानी के शीर्षक में भी ऐसा ही आकर्षण मौजूद है। इस कहानी के शीर्षक में भी ऐसा ही आकर्षण उपस्थित है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि दोपहर का भोजन पूर्णतः उपयुक्त व सार्थक शीर्षक है। छठा प्रश्न है कि पवित्र उद्देश्य से बोला गया झूठ सैकड़ों सत्यों से अच्छा होता है, प्रमाणित कीजिए। उत्तर लिखेंगे हम, कि झूठ झूठ होता है और सच सच। सच का स्थान ये यकीनन कोई नहीं ले सकता, पर किसी पवित्र उद्देश्य से बोला जाए तो उसे गलत भी नहीं ठहरा सकते। सच बोलने से यदि किसी को मानसिक अशांति या दुख पहुँचे या घर परिवार के बिखरने का खतरा हो तो वह सत्य सत्य होने के बावजूद भी उचित नहीं ठहराया जा सकता। इस कहानी की मुख्य पात्र सिद्धेश्वरी अपने बड़े बेटे रामचंद्र से मझले व छोटे बेटे के विषय में झूठ बोलती है। यदि वह सच बोलती और बताती कि मोहन बिल्कुल भी नहीं पढ़ता और दिन भर आवारा की तरह घर से बाहर रहता है तो नौकरी खोज रहा रामचंद्र दुखी होता और सोचता कि वह किसके लिए नौकरी खोज रहा है। उसका दिल दुखी और बेचैन हो जाता, पर सिद्धेश्वरी द्वारा बोले गए झूठ ने ऐसा नहीं होने दिया। वह हर सदस्य से वह झूठ बोलती है जो उन्हें अच्छा लगे। इस झूठ के पीछे का सच यह था कि वह अपने परिवार को जोड़कर रखना चाहती थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पवित्र उद्देश्य या नीयत से बोले जा, बोला जाने वाला झूठ सैकड़ों सत्यों से बेहतर होता है। दोपहर का भोजन कहानी में किसका वर्णन है? तो यह कहानी एक मध्यम वर्गीय परिवार की है जिसमें कुल पाँच सदस्य हैं। कहानी में गरीबी का मार्मिक चित्र उकेरा गया है। संघर्ष इसके मूल में है जिस पर परिवार का भविष्य टिका हुआ है। माँ शब्द के असली मायने इसमें व्यक्त हुए हैं। माँ सिद्धेश्वरी परिवार को एकता के सूत्र में पर पिरोकर रखने का प्रयास करती है। आठवां प्रश्न है, सिद्धेश्वरी के पति का क्या नाम था, वे क्या काम करते थे? मुंशी चंद्रिका प्रसाद उनके पति का नाम था और वे मकान किराया नियंत्रण विभाग में क्लर्क थे, लेकिन छंटनी के कारण से उन्हें निकाल दिया गया था। दोपहर का भोजन कहानी का मुख्य पात्र कौन था, उनकी चारित्रिक विशेषताएं लिखिए। इस कहानी के मुख्य पात्र के रूप में सिद्धेश्वरी की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण और प्रभावी है। चारित्रिक विशेषताओं पर दृष्टि डाली जाए तो हम पाते हैं कि वे एक आदर्श माँ व आदर्श पत्नी के रूप में हमारे सामने आती हैं। वह झूठ बोलकर ही सही पर सबकी हिम्मत बढ़ाने वाली व सहारा बनने वाली है। उसके द्वारा बोला गया झूठ भी सद्भावना से युक्त था। वो किसी गलत बात के लिए झूठ नहीं बोल रही थी, बल्कि उसके मन में अच्छी भावना थी और इसी कारण वह झूठ बोल रही थी। अक्सर गरीबी में घर का माहौल तनावपूर्ण हो जाता है, पर सिद्धेश्वरी उसे सौहार्दपूर्ण बनाए रखने की पुरजोर कोशिश करती है। स्वयं दुखी रहकर भी दूसरों को दुख से बचाने का प्रयास करती है। स्वयं भूखी रहती है पर सबको प्यार से परोसती है। सिद्धेश्वरी पांच परिवारों वाले या सॉरी पांच सदस्यों वाले इस परिवार की सबसे सशक्त सदस्य है। वह पूरे परिवार को एकजुट रखने का हर संभव प्रयास करती है। मुंशी जी ने अगला प्रश्न है कि मुंशी जी ने पत्नी की तरफ अपराधी भाव से क्यों देखा? तो दो रोटियां खाने के बाद सिद्धेश्वरी ने मुंशी जी से और रोटियां लेने को कहा, तब उन्होंने सिद्धेश्वरी की तरफ अपराधी भाव से देखा। वे जानते थे, कौन? चंद्रिका प्रसाद, कि टोकरी में और रोटियां नहीं हैं और इसका जिम्मेदार वे खुद को मानते थे, क्योंकि उनका मानना था कि परिवार का वरिष्ठ या बड़ा सदस्य होने के नाते, पिता होने के नाते, पति होने के नाते इनका पेट भरना मेरा दायित्व है, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पा रहा हूँ।
तो टोकरी में और रोटियाँ नहीं हैं और इसका जिम्मेदार भी वे स्वयं को ही मानते थे। इसी कारण वे सिद्धेश्वरी की तरफ़ अपराधी भाव से देखते हैं। बड़े बेटे रामचंद्र की चारित्रिक विशेषताएँ लिखिए। तो उत्तर में लिखेंगे, रामचंद्र में निम्न विशेषताएँ दृष्टिगत होती हैं, वह जिम्मेदार। कि परिवार का बड़ा बेटा होने के नाते वह अपनी जिम्मेदारियों से परिचित भी था और उन्हें उन्हें पूरा करने के लिए, पूरी करने के लिए प्रतिबद्ध भी था। दूसरा है परिवार की चिंता करने वाला। रामचंद्र घर के सदस्यों की चिंता करने वाला था, इसी कारण दोपहर के खाने के वक्त वह अपने दोनों भाइयों व पिताजी के बारे में पूछता है। तीसरा, सरल स्वभाव। अपने माता पिता का आज्ञाकारी व सरल स्वभाव का लड़का था। अमरकांत का मूल नाम बताइए। तो अमरकांत का मूल नाम था श्री राम वर्मा। चूंकि यह प्रश्न आप उसमें लेखक परिचय में भी देख चुके हैं। और साथियों, हम हैं अभिनव सरवा, व्याख्याता हिंदी साहित्य। मोबाइल नंबर आपके समक्ष लिखे हुए हैं। किसी प्रकार की और जानकारी के लिए हिंदी अनिवार्य और साहित्य से संबंधित आप इन नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं। और दिनांक 19 अगस्त 2022 ईस्वी को ये नोट्स लिखे गए थे। चलिए आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। नमस्ते, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।